Hello friends, welcome to crazy GK trick. तो आइए daily current affairs की सीरीज को आगे बढ़ाते हैं और आज के इस वीडियो में हम 29 july 2023 के सभी Current Affairs को यहाँ पर डिटेल में समझ लेते हैं। वीडियो में एंड तक बने रहिएगा, इंटरेस्टिंग वीडियो है। अगर आप इस टॉपिक की पीडीएफ को डाउनलोड करना चाहते हैं तो Crazy GK Trick के एप्लीकेशन से या फिर Crazy GK Trick के टेलीग्राम चैनल पर जाकर इसकी पीडीएफ को फ्री ऑफ कॉस्ट आप कलेक्ट कर सकते हैं, वहां पर जाकर आप इसे ले सकते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन देखिए आज के Current Affairs का, अंतर्राष्ट्रीय बाघ दिवस प्रतिवर्ष किस दिन मनाया जाता है? वेरी इंपॉर्टेंट, याद रखिएगा, हर साल इंटरनेशनल टाइगर डे 29 जुलाई को मनाया जाता है। आंसर बी हो जाएगा। इस डे को बनाए जाने की शुरुआत देखिए 2010 में की गई थी और 2010 से हर साल 29 जुलाई को बाघ संरक्षण को बढ़ावा देने के उद्देश्य से अंतर्राष्ट्रीय बाघ दिवस के रूप में मनाया जा रहा है। 2010 में इस डे को मनाए जाने की योजना रूस में आयोजित इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंस में की गई थी और इस घोषणा के बाद से ही 2010 से इंटरनेशनल टाइगर डे के रूप में 29 जुलाई को मनाया जा रहा है। जैसा कि अभी मैंने आपको बताया, पूरे विश्व में टाइगर के संरक्षण के उद्देश्य से, इनके संवर्धन के उद्देश्य से ये डे मनाया जाता है। अब देखिए, अगर हम इंडिया में टाइगर रिजर्व की बात करें तो बाघों के संरक्षण के लिए भारत में अभी तक तिरपन टाइगर रिजर्व स्थापित किए जा चुके हैं। भारत का सबसे बड़ा tiger reserve Nagarjuna Sagar Srisailam tiger reserve Bharat के आंध्र प्रदेश राज्य में स्थित है, जबकि भारत का सबसे छोटा टाइगर रिजर्व महाराष्ट्र में बोर टाइगर रिजर्व है। बाघों के संरक्षण के लिए भारत में टाइगर प्रोजेक्ट की शुरुआत 1973 में की गई थी। कैलाश सांखलिया के प्रयासों से पहली बार टाइगर प्रोजेक्ट भारत के जिम कार्बेट नेशनल पार्क में शुरू किया गया था। वर्तमान में मध्य प्रदेश राज्य में भारत के सर्वाधिक टाइगर पाए जाते हैं। यहाँ पर हमारा क्वेश्चन इंटरनेशनल टाइगर डे से था, तो यह हर साल 29 जुलाई को मनाया जाता है। देखिए दोस्तों, अगर आपको मंथली Current Affairs की डिटेल पीडीएफ लेना है तो आप Root एप्लीकेशन या Crazy GK Trick application से डाउनलोड कर सकते हैं। साथ ही आप वीडियो के कमेंट बॉक्स में भी लिंक दिया हुआ है, जहां से क्लिक करके आप ले सकते हैं। इन मंथली Current Affairs pdf में देखिए पूरे मंथ के जो सबसे ज़्यादा एग्जाम रेलेवेंट क्वेश्चन होते हैं उन क्वेश्चन को यहाँ पर डिटेल के साथ प्रोवाइड किया गया है, जो एग्जाम के लास्ट टाइम रिवीजन में आपको बहुत हेल्प करता है। तो एक बार जरूर क्लिक करें। चलिए आगे बढ़ते हैं। सेकंड देखिए, बाल श्रमिक योजना का संबंध किस राज्य से है? तो हाल ही में चर्चा में रही बाल श्रमिक योजना उत्तर प्रदेश गवर्नमेंट की योजना है।
उत्तर प्रदेश गवर्नमेंट ने हाल ही में राज्य के सभी 75 जिलों में 5000 बच्चों की मदद के लिए बाल श्रमिक विद्या योजना का विस्तार किया है। वैसे तो इस योजना की शुरुआत राज्य के 20 जिलों में पायलट प्रोजेक्ट के तहत की गई थी, लेकिन अब इस योजना को राज्य के सभी 75 जिलों में शुरू किया जा रहा है। उत्तर प्रदेश गवर्नमेंट ने राज्य में बाल श्रम को समाप्त करने के उद्देश्य से इस योजना को शुरू किया है। इस योजना के तहत देखिए, राज्य में 8 से 18 वर्ष की आयु के जो बच्चे हैं, उन सभी बच्चों को शिक्षा हासिल कराने के उद्देश्य से इस योजना को शुरू किया गया है। बाल श्रम को समाप्त करना भी इस योजना का एक अदर उद्देश्य है। इस योजना के तहत बालकों को राज्य में एक हजार रुपये प्रति माह की आर्थिक सहायता प्रदान की जाएगी, जबकि राज्य में जो बालिकाएं हैं उन्हें बारह सौ रुपये प्रति माह प्रदान किए जाने वाले हैं। तो हमें यहाँ पर यह याद रखना चाहिए कि बाल श्रमिक विद्या योजना उत्तर प्रदेश गवर्नमेंट की योजना है। इसके अलावा मुख्यमंत्री कन्या सुमंगला योजना, मुख्यमंत्री अभ्युदय योजना, बीसी सखी योजना और भाग्य लक्ष्मी योजना, ये उत्तर प्रदेश गवर्नमेंट की अदर स्कीम्स के नाम हैं। आगे आइए, भारत के तिरासीवें शतरंज ग्रैंड मास्टर आदित्य एस सामंत का संबंध किस राज्य से है? तो देखिए, हाल ही में भारत के तिरासीवें शतरंज ग्रैंड मास्टर आदित्य एस सामंत बन गए हैं, जो कि भारत के महाराष्ट्र राज्य के रहने वाले हैं। आंसर सी हो जाएगा। चेस खिलाड़ी आदित्य एस सामंत का संबंध भारत के महाराष्ट्र से है। अब आपको यहाँ पर यह पता होना चाहिए कि शतरंज ग्रैंड मास्टर का जो खिताब है ये इंटरनेशनल चेस फेडरेशन के द्वारा दिया जाता है। इनके पहले देखिए, भारत में सबसे पहले शतरंज ग्रैंड मास्टर विश्वनाथन आनंद थे, जो कि भारत के तमिलनाडु राज्य से है। इसके बाद लास्ट के तीन और देखें तो विघ्नेश एनआर भारत के अस्सीवें ग्रैंड मास्टर है, जो कि चेन्नई से बिलोंग करते हैं। सायंतन दास इक्यासीवें ग्रैंड मास्टर हैं भारत के, जो कि पश्चिम बंगाल राज्य से बिलोंग करते हैं। और भारत के बयासीवें ग्रैंड मास्टर वुप्पला प्रणीत है, जो कि भारत के तेलंगाना राज्य के रहने वाले हैं। और अब आदित्य एस सामंत भारत के तिरासीवें ग्रैंड मास्टर बने हैं, जो कि भारत के महाराष्ट्र राज्य के रहने वाले हैं। अब जैसा कि इंटरनेशनल चेस फेडरेशन की बात करें तो इसकी स्थापना देखिए 20 जुलाई 1924 को की गई थी। पूरे विश्व में चेस कंपटीशन का आयोजन करवाने वाली और इसे नियंत्रित करने वाली ये सबसे बड़ी संस्था है। इस संस्था का मुख्यालय स्विट्जरलैंड के लुसाने में स्थित है। नेक्स्ट देखिए, वर्ल्ड सिटीज कल्चर फोरम में शामिल होने वाला भारत का पहला शहर कौन सा है? तो वर्ल्ड सिटीज कल्चर फोरम में शामिल होने वाला भारत का पहला शहर बेंगलोर बन गया है। हाल ही में बेंगलोर को वर्ल्ड सिटीज कल्चर फोरम में शामिल किया गया है।
अब ये फोरम क्या है, अगर हम इसकी बात करें तो देखिए ये शहरों का एक वैश्विक नेटवर्क है जो कि भविष्य की समृद्धि में संस्कृति की भूमिका का पता लगाने के लिए अनुसंधान का कार्य करता है। छह महाद्वीपों के 40 शहर इस फोरम में शामिल है और अब भारत का Bangalore world cities culture forum में शामिल होने वाला विश्व का इकतालीसवां शहर बन गया है और इस तरह इस फोरम में शामिल होने वाला यह देश का पहला शहर है। संयुक्त राष्ट्र के बासठवें सामाजिक विकास आयोग की अध्यक्षता कौन सा देश कर रहा है? तो 2023 में देखिए यूनाइटेड नेशन के बासठवें सामाजिक विकास आयोग की अध्यक्षता भारत को सौंपी गई है। भारत देखिए 2027 तक इसके अध्यक्ष के रूप में कार्य करने वाला है। हाल ही में यूनाइटेड नेशन में भारत की स्थायी प्रतिनिधि रुचिका कंबोज ने संयुक्त राष्ट्र के बासठवें सामाजिक विकास आयोग के अध्यक्ष का पद संभाला है। 50 साल में देखिए ये पहला मौका है कि भारत को यूनाइटेड नेशन के इस आयोग की अध्यक्षता मिली है। इससे पहले 1975 में भारत यूनाइटेड नेशन के सामाजिक विकास आयोग का अध्यक्ष रह चुका है और अब 2023 से 2027 तक भारत इस आयोग का अध्यक्ष रहने वाला है। यूनाइटेड नेशन के सामाजिक विकास आयोग के बासठवें सत्र की केंद्रीय थीम की बात करें तो यूनाइटेड नेशन का सस्टेनेबल डेवलपमेंट पर जो 2030 का एजेंडा है उसके क्रियान्वयन में तेजी लाना और सामाजिक न्याय को बढ़ावा देना है। अब 2023 में इसके बासठवें सत्र की अध्यक्षता इंडिया कर रहा है। ओके, आई होप यहाँ तक के सभी करंट अफेयर आपको समझ में आ गए होंगे। आज देखिए कंट्री इन न्यूज़ में हम बांग्लादेश को डिस्कस करने वाले हैं, जो कि एशिया महाद्वीप का एक देश है और भारत का पड़ोसी देश है। बांग्लादेश की कैपिटल ढाका है और यहाँ की ऑफिशियल करेंसी टका है। यहाँ के वर्तमान में राष्ट्रपति शहाबुद्दीन चुप्पू है और प्रधानमंत्री शेख हसीना है। पड़ोसी देशों की बात करें तो भारत और म्यांमार वर्तमान में बांग्लादेश के पड़ोसी देश है। पश्चिम बंगाल, असम, मेघालय, त्रिपुरा और मिजोरम ये भारत के पांच ऐसे राज्य हैं जो कि बांग्लादेश से सीमा साझा करते हैं। इनमें से भारत का त्रिपुरा राज्य तीन ओर से बांग्लादेश से घिरा हुआ है। बांग्लादेश देखिए 1971 में पाकिस्तान से अलग होकर अस्तित्व में आया था। उसके पहले बांग्लादेश को पूर्वी पाकिस्तान के नाम से जाना जाता था। 1971 के बाद भारत की सबसे लंबी सीमा रेखा बांग्लादेश के साथ है, जो कि चार हज़ार छियानवे किलोमीटर की है। भारत और बांग्लादेश के बीच में मैत्री एक्सप्रेस, मिताली एक्सप्रेस और बंधन एक्सप्रेस जैसी ट्रेनें चलाई जाती है। ब्रह्मपुत्र बांग्लादेश की सबसे बड़ी नदी है। बांग्लादेश में ब्रह्मपुत्र को जमुना के नाम से जाना जाता है। बांग्लादेश में हमें तीन यूनेस्को साइट्स देखने को मिलती है, सुंदरवन का डेल्टा, बगेरहाट मस्जिद शहर और पहाड़पुर बौद्ध विहार। ये तीनों ही बांग्लादेश में यूनेस्को की साइट्स हैं। तो बांग्लादेश के सभी फैक्ट यहाँ पर इंपॉर्टेंट थे। आई होप आपने ध्यान से सुने होंगे। आगे बढ़ते हैं।
हाल ही में किस देश ने रुबेला के सफल उन्मूलन की घोषणा की है? रुबेला जो कि एक प्रकार का वायरस जनित रोग है फ्रेंड्स, हाल ही में इसके पूर्ण सफल उन्मूलन की घोषणा भारत के पड़ोसी देश भूटान ने की है। आंसर भी हो जाएगा। भूटान ने देखिए 20 वर्षों के अथक प्रयास के बाद रुबेला पर विजय प्राप्त की है। 2019 में भारत ने भी 2023 तक खसरा और रुबेला उन्मूलन का लक्ष्य निर्धारित किया था। जैसा कि अभी हमने डिस्कस किया है, रुबेला एक वायरस जनित रोग है जो कि ऐसे बच्चों पर अटैक करता है जो कि फिजिकली कमजोर हैं या फिर ऐसे कुपोषित बच्चे जिनकी रोग प्रतिरोधक क्षमता बहुत कम है। रुबेला वायरस देखिए बच्चों में अंधापन, कान के संक्रमण या निमोनिया जैसी होने वाली जटिल बीमारियों का कारण हो सकता है, जिससे पूरे विश्व में हर साल काफ़ी सारे बच्चों की मृत्यु हो जाती है। अब 2023 में भारत का पड़ोसी देश भूटान एक ऐसा देश बन गया है जिसने 100% अपने देश से रुबेला वायरस को खत्म किया है। हाल ही में चर्चा में रहा Maitri super thermal power project किस देश में स्थित है? तो देखिए अभी हमने बात की थी मैत्री एक्सप्रेस की। ये ट्रेन भारत और बांग्लादेश के मध्य में चलाई जाती है, इसीलिए Maitri super thermal power project भी बांग्लादेश में स्थित है। अब चर्चा में क्यों है, बात आती है तो देखिए फ्रेंड्स, हाल ही में भारत हेवी इलेक्ट्रिक लिमिटेड, जिसे भेल के नाम से जाना जाता है, इसने बांग्लादेश में बिजली ग्रिड के साथ 1320 megawatt Maitri super thermal power project की 660 मेगावाट की दो यूनिट के सिंक्रोनाइजेशन की हाल ही में घोषणा की है। तो बांग्लादेश बिजली ग्रिड ने हाल ही में भेल के साथ समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं, इसीलिए Maitri super thermal power project हाल ही में चर्चा में आ गया है। कहाँ स्थित है याद रखिएगा, तो ये बांग्लादेश में स्थित है। हाल ही में किस भारतीय रेलवे स्टेशन को यूनेस्को द्वारा एशिया प्रशांत सांस्कृतिक विरासत पुरस्कार प्रदान किया गया है? तो ऐसा रेलवे स्टेशन भारत का बायकुला रेलवे स्टेशन है, जिसे हाल ही में देखिए यूनेस्को द्वारा एशिया प्रशांत सांस्कृतिक विरासत पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। अब बात आती है कि ये किस राज्य में स्थित है, तो ये महाराष्ट्र के मुंबई में स्थित है। बायकुला रेलवे स्टेशन को प्राप्त ये पुरस्कार हाल ही में भारत के रेलवे मंत्री पीयूष गोयल को प्रदान किया गया है। यूनेस्को द्वारा यह पुरस्कार देखिए रेलवे स्टेशन को उनके मूल गौरव को सफलतापूर्वक बहाल करने के लिए प्रदान किया जाता है। अब हम यहाँ पर यूनेस्को की बात कर रहे हैं तो यहाँ पर यह पता होना चाहिए कि यूनेस्को की स्थापना 16 नवंबर 1945 को की गई थी। इसका मुख्यालय फ्रांस के पेरिस में स्थित है और आंद्रे एंजोले वर्तमान में यूनेस्को के अध्यक्ष के पद पर हैं। पूरे विश्व में किसी भी साइट को हेरिटेज साइट का दर्जा यूनेस्को के द्वारा ही दिया जाता है। यूनेस्को के द्वारा एशिया प्रशांत सांस्कृतिक विरासत पुरस्कार से बायकुला रेलवे स्टेशन को हाल ही में सम्मानित किया गया, जो कि महाराष्ट्र में स्थित है।
Yuvamkulam the spirit of youth festival 2023 का आयोजन कहाँ किया जाएगा? Yuvamkulam the spirit of youth festival 2023 का आयोजन भारत की राजधानी नई दिल्ली में किया जाने वाला है। भारत की राजधानी नई दिल्ली में 29 जुलाई से लेकर 1 अगस्त तक इस तीन दिवसीय फेस्टिवल का आयोजन किया जाएगा। 2023 में देखिए आज़ादी के अमृत महोत्सव समारोह के हिस्से के रूप में दिल्ली का international academy of Mohiniyattam Yuvamkulam the spirit of youth festival 2023 के तीसरे संस्करण की मेजबानी कर रहा है। तो यहाँ पर आपको ये भी पता चल जाता है कि इस फेस्टिवल का इस साल ये तीसरा संस्करण है। इसके बाद आज के करंट अफेयर का सबसे लास्ट क्वेश्चन देखिए, माइल्स फ्रैंकलिन साहित्य पुरस्कार 2023 किसे प्रदान किया गया है? 2023 में माइल्स फ्रैंकलिन साहित्य पुरस्कार से शंकरी चंद्रन को सम्मानित किया गया है। शंकरी चंद्रन की बात करें तो ये श्रीलंकाई मूल की ऑस्ट्रेलियाई लेखिका है, जिसे हाल ही में माइल्स फ्रैंकलिन साहित्य पुरस्कार 2023 प्रदान किया गया। शंकरी चंद्रन को यह जो पुरस्कार है, इनकी पुस्तक Chai time at cinnamon gardens के लिए दिया गया है। देखिए, पुरस्कार किस क्षेत्र में दिया जाता है इसकी बात करें तो ये उस पुस्तक को या उपन्यास को दिया जा सकता है जिस पुस्तक या उपन्यास के किसी भी पैराग्राफ में या किसी भी हिस्से में ऑस्ट्रेलियाई जीवन का वर्णन किया गया हो। अब शंकरी चंद्रन की ये जो पुस्तक है, यह देखिए ऑस्ट्रेलिया के कठिन और जटिल जीवन को बताती है और इसके अलावा वहाँ के उपनिवेशवाद के बाद के जो आघात हैं लोगों के दिलों पर, उस पर प्रकाश डालती है। तो शंकरी चंद्रन को अपनी पुस्तक के लिए माइल्स फ्रैंकलिन साहित्य पुरस्कार प्रदान किया गया है। इस पुरस्कार की शुरुआत 1957 में की गई थी। दिया क्यों जाता है अभी मैंने आपको बताया, किसकी स्मृति में दिया जाता है इसकी बात करें तो ये मशहूर लेखिका माइल्स फ्रैंकलिन के सम्मान में दिया जाता है। 1957 में इस पुरस्कार की शुरुआत की गई थी। ओके, तो यहाँ पर देखिए हमने 29 जुलाई 2023 के सभी Current Affairs को डिटेल में समझा। अब आज की फैक्ट शीट में हम भारत के प्रमुख व्यक्तियों के समाधि स्थल के बारे में जानेंगे कि किसकी समाधि स्थल को किस नाम से पुकारा जाता है। इंपॉर्टेंट है, कभी-कभी हमें एग्जाम में ये क्वेश्चन देखने को मिलते हैं। तो देखिए, राजघाट महात्मा गांधी की समाधि स्थल को कहा जाता है, शांतिवन जवाहरलाल नेहरू का समाधि स्थल है, विजय घाट लाल बहादुर शास्त्री के समाधि स्थल को कहा जाता है, शक्ति स्थल इंदिरा गांधी, अभय घाट मोरारजी देसाई, किसान घाट चौधरी चरण सिंह। ये इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। उदय भूमि के आर नारायण के समाधि स्थल को कहा जाता है, वीरभूमि राजीव गांधी का समाधि स्थल है। इसके बाद महाप्रयाण घाट डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद के समाधि स्थल को कहा जाता है, नारायण घाट गुलजारी लाल नंदा, समता स्थल जगजीवन राम, चैत्यभूमि बी आर अंबेडकर, एकता स्थल ज्ञानी जैल सिंह, कर्मभूमि शंकर दयाल शर्मा और सदैव अटल अटल बिहारी वाजपेयी के समाधि स्थल का नाम है। तो ये पंद्रह प्रमुख व्यक्ति हैं जिनके समाधि स्थल के बारे में हमें पता होना चाहिए।
अब आ जाइए लास्ट डे के सेशन में जो Current Affairs हमने डिस्कस किए थे उनको हम यहाँ पर एक बार रिवाइज कर लेते हैं। पहला देखिए, बिहार राज्य महिला आयोग का अध्यक्ष हाल ही में अश्वमेघ देवी को बनाया गया है। टेलिस्मैन सेबर युद्धाभ्यास का आयोजन ऑस्ट्रेलिया में किया जा रहा है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने राजस्थान के सीकर से सवा लाख पीएम किसान समृद्धि केंद्र राष्ट्र को समर्पित किए हैं। वर्ल्ड हेपेटाइटिस डे 2023 की theme we are not waiting है। हाल ही में भारत में वैश्विक रसायन और पेट्रोकेमिकल विनिर्माण केंद्र विषय पर शिखर सम्मेलन का आयोजन नई दिल्ली में किया गया है। बॉम्बे हाईकोर्ट के नए मुख्य न्यायाधीश जस्टिस देवेंद्र कुमार उपाध्याय बनाए गए हैं। इसके बाद भारत सरकार के नीति आयोग द्वारा आकांक्षी जिले के अंतर्गत कृषि एवं जल संसाधन के क्षेत्र के लिए जारी डेल्टा रैंकिंग में प्रथम स्थान पर आंध्र प्रदेश का वाई एस आर जिला रहा है। टाइफून डोक्सुरी का संबंध प्रशांत महासागर से है। दुनिया की सबसे बड़ी राष्ट्रीय पुरुष प्रतियोगिता द रूबरू मिस्टर इंडिया प्रतियोगिता का आयोजन गोवा राज्य में किया जाने वाला है। लास्ट देखिए, सीआरपीएफ की स्थापना 27 जुलाई 1939 को की गई थी। तो ये सभी ऐसे Current Affairs हैं जिनको हमने लास्ट डे के सेशन में डिस्कस किया था। अब आप सभी के लिए आज का क्वेश्चन ऑफ द डे है, ग्रीष्मकालीन ओलंपिक खेल 2024 का आयोजन कहाँ किया जाएगा? कमेंट में इसका आंसर जरूर दीजिएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसके अलावा दोस्तों आप सभी के लिए एक इंपॉर्टेंट अपडेट है। अब आपके लिए Crazy GK Trick के सभी कोर्सेस वेबसाइट पर भी अवेलेबल है। ये सभी कोर्सेस आप सभी की रिक्वायरमेंट और लेटेस्ट एग्जाम पैटर्न को ध्यान में रखकर डिजाइन किए गए हैं। यहाँ हम बेसिक कॉन्सेप्ट के साथ साथ कॉम्प्रिहेंसिव लर्निंग पर फोकस करते हैं, तो एक बार ज़रूर वेबसाइट पर विजिट करें। इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। तो आज के इस वीडियो में बस इतना ही। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। कल फिर मुलाकात करेंगे नेक्स्ट डे के Current Affairs में। तब तक अपना ख्याल रखिए। जय हिंद, जय भारत।